Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. ये जो सामने आप प्लांट देख रहे हो, इस प्लांट का नाम है Leopard Lilly और बेसिकली ये एक succulent plant होता है और ये जो है एक बल्बस succulent प्लांट है। इसके नीचे बल्ब होते हैं, जैसे लिली होती है ना, क्योंकि नाम ही इसका Leopard Lilly है। इसके प्रिंट के कारण जैसे लेपर्ड का प्रिंट होता है वैसे ही होता है इसके लीव्स का प्रिंट भी, तो इसे Leopard Lilly कहते हैं। एंड इसके नीचे जो है बल्ब्स होते हैं, बल्ब से ये मल्टीप्लाई होता है। तो इसका मुझे एक बल्ब मिला था, तो आप देख सकते हो एक बल्ब से ये कितना मल्टीप्लाई हो गया है। आ, दो से तीन प्लांट्स शायद मैंने इसमें से निकाले हैं, बाकी इसी पोट में स्टार्टिंग से मेरा लगा हुआ है। विंटर्स में ये डॉर्मेंसी में जाता है, तो उसी को देखते हुए आज मैं इसे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, क्योंकि ये मैंने थोड़े डार्क एरिया में रखा हुआ है, तो लीव्स इसके थोड़े लंबे हो रहे हैं, पतले हैं एंड थोड़े डार्क कलर के हैं। प्रिंट भी थोड़ा इसमें जो है डल सा हो रहा है, ज़्यादा दिखाई नहीं दे रहा। अगर ब्राइट लाइट मिलती है तो ये जो इसका प्रिंट है ना, इसमें स्पॉट्स जो हैं वो बहुत ही उभर के आते हैं। तो इसमें से मैं इसे मल्टीप्लाई करूँगा, इनके अलग-अलग कर, करूँगा प्लांट्स। तो ये मेरा एक succulent का ही पोट था, इसमें मेरे घोस्ट प्लांट लगे हुए थे जो कि गर्मी में ख़राब हो गए। तो succulent वाली मिट्टी है, इसमें मिट्टी की मैंने गुड़ाई कर दी है, हल्का सा मॉइस्चर है मिट्टी में, तो इसमें मैं लगाऊंगा। क्योंकि ये बल्बस प्लांट है तो ये थोड़ा चौड़ा पोट है ऊपर से, तो जल्दी और भी ज़्यादा इसमें मल्टीप्लाई होगा। तो ये थोड़ा सा हमें केयरफुली करना पड़ेगा इस काम को, क्योंकि कटिंग हो, ब्रांच कट करनी है वो तो हम आराम से ऊपर से कर सकते हैं, लेकिन जब हमें प्लांट सेपरेट करना होता है, बल्ब अलग करने होते हैं, तो थोड़ा सा केयरफुली करना है। क्योंकि अगर हम इसे खींचते हैं ना, मैंने पहले भी देख कई बार किया है, अगर हम इसे खींचते हैं तो इसके लीव्स ऊपर आ जाते हैं और बल्ब जो है नीचे ही रह जाता है। तो अब मुझे ना ये सारा ही जो है किसी टूल की हेल्प से पूरा प्लांट ही नीचे से निकालना होगा, फिर अलग-अलग मुझे सेपरेट करना होगा, क्योंकि अगर मैं ऐसे ऊपर से इसे डायरेक्ट खींचूंगा तो ये जो है ख़राब हो सकते हैं। तो ये देखो मैंने निकाल लिया है, आप देख सकते हो, ऐसे मैंने निकाल लिया है इसे टूल की हेल्प से। तो देखने में ऊपर कितना मतलब कि बुशी बड़ा प्लांट लग रहा है, लेकिन रूट्स इतनी नहीं है, छोटे छोटे, जैसे रेन लिली जो पिंक वाली रेन लिली होती है उसके बल्ब थोड़े बड़े होते हैं ना, वैसे इसके बल्ब हैं देखो। तो ये एक छोटा सा प्लांट है, देखो इसका ये भी बना हुआ है, तो इसे मैं अलग सेपरेट किसी कुल्हड़ में लगाऊंगा।
तो ये सारे मैं अलग कर लूँगा। देखो बस ऐसे ही आपको निकालते जाना है। जब एक बार आप पूरा प्लांट, मदर प्लांट पूरे पोट में से इकट्ठा निकाल लेते हो तो इन्हें सेपरेट करना बहुत ही ईजी हो जाता है। तो देखो ऐसे आप इन्हें साइड से ऐसे तोड़ते रहिए तो आपके कितने प्लांट इसमें से बन जाएंगे। ये देखिए आप, बस एक जो शायद मदर प्लांट बीच में रहा होगा उसका बल्ब थोड़ा बड़ा है, ये देखो इसका, बाकी ये सारे छोटे-छोटे हैं। छः से सात शायद इसमें, इसे मिला के छः से सात प्लांट्स इसमें से मेरे बन गए हैं। तो बाकी सारे मैं इसी प्लास्टिक पॉट में लगा दूंगा, एक छोटे से कुल्हड़ में मुझे लगाना है। बाकी जो एक मदर प्लांट है वो मैं जो हूँ दोबारा से सेरेमिक पॉट में ही लगा दूँगा, क्योंकि प्लांट जगह जगह हों तो बच जाते हैं। और वैसे भी आगे इसका डॉर्मेंसी का सीज़न आ रहा है, तो अभी मैंने ये काम कर दिया तो ठीक है। डॉर्मेंसी में इसके पत्ते जो हैं सारे गल जाते हैं, लेकिन बल्ब इसके सेव रह जाते हैं। तो दोबारा से स्प्रिंग सीज़न आने में दोबारा से ये स्प्राउट कर जाता है। तो अभी थोड़ा ये रूट्स भी पकड़ लेगा, तो इसलिए मैंने इसी टाइम इसे सेपरेट करना ठीक समझा। तो मिट्टी हमारी मॉइस्ट ही है, तो ऐसे होल्स बना बना के हम इनके जो है इसमें रखते जाएंगे प्लांट्स। और देखिए ऐसे लगना है, बहुत ही सुंदर प्लांट है। और पत्तों में काफ़ी पानी होता है इसके, तो पानी इसे हमें चेक करके ही देना होता है, जैसे हम सकुलेंट्स में देते हैं। तो अभी भी मेरी मिट्टी मॉइस्ट ही है, तो प्लांट लगाने के बाद मैं हल्का सा स्प्रे ही करूँगा बस, ताकि थोड़ा सा मॉइस्चर ही रहे बस इसमें। बाकी जब एकदम मिट्टी ड्राई हो जाएगी तब भर के मैं पानी दूंगा इसमें, क्योंकि ये कटिंग तो है नहीं, ये रूट्स के साथ ही बल्ब के साथ ही है, तो गलने का चांस नहीं होगा। लेकिन एकदम पूरा भर के पानी नहीं देना है, पहले स्प्रे ही करूँगा। तो ये देखो ये सारे मैंने लगा दिए हैं, हल्के हल्के मैंने स्प्रे भी कर दिया पानी में। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और अब इन्हें थोड़ी ना स्पेस भी मिल गई है, पॉट थोड़ा चौड़ा है तो इसमें मल्टीप्लाई अच्छा हो जाएगा। और ये जो मदर प्लांट था ये मैंने दोबारा इसमें लगा दिया है, और एक छोटू सा जो प्लांट था एक पत्ते वाला वो मैंने इसमें लगा दिया। और हो सकता है जब आप इसे रिपोर्ट करें ऐसे तो लीव्स इसके नीचे गिर सकते हैं, एंड ऐसे भी हो सकता है कि लीव्स थोड़े ख़राब हो जाएं, पीले हो जाएं, झड़ जाएं, तो ऐसे कुछ घबराने वाली बात नहीं है। इसके नीचे जो बल्ब हैं वो सही सलामत रहने चाहिए, बस प्लांट आपका दोबारा से ग्रो हो जाएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब।